हेलो गाईज आज हम फिर से आये हैं आपके पास नेप क्लासिज आपका सबका वेलकम करता है और आज हम पढ़ेंगे टाइपस आफ कैमिकल रियक्शन्स पहला हमारा टाइप है आज हम पढ़ेंगे सिर्फ कॉंबिनेशन रियक्शन कॉंबिनेशन रियक्शन क्या होता है अब कैमिकल रियक्शन इंवेच सिंगल प्रेड़ेंगे एस फॉर्म फ्रॉम तू और रियक्टेंट्स इसे हमारा बनेगा A, B तो इन दोनों combine, दो reactant को combine करके एक single product बना है तो यह हमारा होता है chemical reaction जैसे एक जैसे example लेते है calcium oxide calcium oxide जब react करता है पानी के साथ, water के साथ तो बनाता है slaked line जैसे हम कहते है calcium hydroxide और इसके साथ सथ हमारे क्या निकलता है बहुत सारा heat निकलता है जैसे गेरा, example, CAO यह हमारा है calcium oxide और इसको हम दूसरा नाम कहते है quick lime दूसरा हमारा बताया गया तक पानी दूसरा हमारा पानी और इससे हमारा क्या बना है यह देखिए, यहाँ क्या है दो reactants है, एक reactant one और एक reactant two तो इनसे बना हमारा हमारा एक product बना है इसमें क्या होगा, यह क्या चीज़े इसको हम कहते है slate lime, यह बहुत important चीज़े यह important चीज़े, याद कर लीजेगा यह वाला reaction इसमें क्या बतता है, calcium oxide यह वाला हमने बढ़ा था, calcium oxide जब react करेगा water के साथ तो बनेगा हमारा slate lime, calcium hydroxide इसे कहते हैं, calcium hydroxide और हमने बता ही रखा है जहां पर solid होगा, वहां लगाएंगे S, और जहां पर liquid होगा, वहां लगाएंगे L, और जहां पर पानी होगा, aqueous होगा, वहां लगाएंगे aqueous, ठीक है, हम आगे चलते हैं अब कुछ और एक्जामपल ले ले लेते हैं combination reaction का, जैसे पहला एक्जामपल है, burning of coal burning of coal, जब जलता हुआ कोईला, जब कोईला जलता है तब क्या होता, कार्बन है और oxygen है, oxygen oxygen होती है fire में, आग में, जब आग चल लेगा, कारण है oxygen का होना तो, जब carbon और oxygen मिलते हैं, तो हो गया carbon dioxide, यह हमारा burning of coal का reaction है अगला है, formation of water from hydrogen and oxygen, तो हमारा दूसरा भी है, यह भी combination reaction है, यहाँ पर भी reaction, दूसरा reaction मना के water बना रहा है यह वाला reaction तो सबको पता ही होगी आगे चलते हैं, अब combination reaction का बाद में हम बात करते हैं, exothermic reaction, exo मतलब बाहर, thermic मतलब गर्मी से related है, अब exothermic reaction का मतलब क्या reactions in which heat is released, along with the formation of products, ऐसा reaction जिसके अंदर heat निकाली जाती है, heat निकलती है किसके साथ along with the formation of products, products के बनने के साथ, जिसमें heat निकली जाएगी वो reaction क्या कहीं कि exothermic reaction अब जैसे इसका example लेते हैं, burning of natural gas natural gas natural gas ले लिया तो यह वाला है oxygen carbon dioxide और water यह example याद कर लिजेगा exothermic reaction का हमने पहले ही बात करती है, exothermic reaction की पिछले वीडियोस में और देखे आगे क्या है, और भी exothermic reaction का example ले लेते हैं, जैसे यह आप जानते हैं respiration, मतलब sushan kiriya, sushan kiriya क्या है, एक exothermic reaction है, exothermic बताया है, जिसमें heat release होती है, तो जब हम digest करते हैं हमारा digestion होता है, तब क्या होता है food होता है, food is broken down into simpler substances food होता है, वो छोटे-छोटे भागों बनाए, ब्रेक होता है उसके बाद क्या होगा, जिसे example हम खाते हैं, rice चावल खाएंगे, potato खाएंगे, या bread खाएंगे, कुछ भी खाएंगे, तो उनमें क्या होता है carbohydrates होता है तो ये carbohydrates क्या होगा, किसमें ब्रोक होगा, किसमें तूटेगा glucose बनाएगा, तूटके बनाएगा glucose, तो जो glucose होगा न, वो जोइन हो जाएगा किसके साथ, oxygen के साथ in the cells of our body हमारे body के cell के अंदर और क्या देगा हमको, energy देगा इस type की हम जानते है किस नेम से respiration के नेम से तो इसके अंदर देखिए क्या होता है, ये C6 H12 और O6 C6 H12 O6 ये आपका formula है, ये aqueous ये आपका formula है, glucose का ये है आपका formula है, glucose का जब oxygen के साथ react करेगा तो निकलेगा carbon dioxide एकको स्पूम और water और निकलेगा energy ये थी हमाया reaction, इसको balance करते हैं अब जिसे हमने balance करना सीखा था पहले यहाँ पे क्या है, देखिए, O2 है इधर कितने है, O2 प्लस एक, तीन है ना ये आपका यहाँ oxygen तीन है तो अगर हम यहाँ पे इधर गागया बैट इरा इधर देखिए, हम इधर लगाते हैं यहाँ पे दो oxygen तो इसको अगर हम दो करते हैं तो यहाँ हो गए चार अब इधर कितने हो गए दो और तीन तीन ही हुए तो इधर चार है तो इधर बढ़ाएके दो अब देखिए, दो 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 नी दो दो हो गया, दो और दो चार हो गया इधर फूरा, इधर इधर देखिया कितने है oxygen छह इधर हमारे कितने oxygen दो आपके दो चार कया, यहाँ पे दो है अब कितने हो है च्छे, दो नी बाररा यह परहुत है आप इतना होगे शे आरे करतेंगे आप से और बारा हो गए इदर कितना है कितना है याप मामला परबर हो गया देखिए लाहं पारा होगे अब कितने उक्सियन बाग की है इधर इधर दो ही है वो इधर कितने है इधर हमारे 6 है तो इधर 6 करने के लिए क्लिए करना पड़ेगा इधर भी 6 लगा देगी तो यह हो गया हम मेरा 6H2 हो ठीक है आगे हम चलते है धन्यवाद आज के लिए बस इतना ही अगली हम रियक्शन नेक्स्ट लेक्चर में थैंक यू प्लेस सब्सक्राइब मैं चैनल